नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं WhatsApp के पेमेंट फीचर के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, आपको पता ही होगा कि WhatsApp ने पेमेंट फीचर एक लॉन्च किया हुआ है। सभी लोग उसको यूज़ करना चाहते हैं और आप में से बहुत से लोग उसको यूज़ करते भी होंगे। लेकिन दोस्तों आज की इस video में हम बात करेंगे कि क्या WhatsApp का जो पेमेंट फीचर है उसे हमें वाकई यूज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्या वो पूरी तरह से सेफ है, सिक्योर है, दोस्तों क्या हमें इसे अवॉइड करना चाहिए। इस video में इसी टॉपिक को हम क्लियर करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियो के लिए। तो दोस्तों चलिए बात करते हैं। दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि WhatsApp ने पेमेंट फीचर ये लॉन्च किया हुआ है। जब आप WhatsApp पर जाते हैं, सेटिंग में आपको एक ऑप्शन मिलता है पेमेंट का। तो दोस्तों यहाँ पर आप पेमेंट कर सकते हैं दूसरे बैंक अकाउंट में, और लेकिन उससे पहले आपको करना क्या होता है, अपनी बैंक डिटेल को यहाँ पर ऐड करनी होती है। लेकिन सबसे पहले दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि आपने सुना ही होगा कि हाल ही में आरबीआई ने मास्टर कार्ड और अमेरिकन एक्सप्रेस कार्ड को इंडिया के अंदर बैन कर दिया है आने वाले टाइम के लिए, क्योंकि वो इंडिया के जो यूज़र्स का जो पर्सनल डाटा, जो बैंकिंग डाटा जो होता था, वो अमेरिका के सर्वर में स्टोर करते हैं, क्योंकि यहाँ पर उनके पास इस तरह का डाटा स्टोर करने के लिए कोई पर्याप्त सुविधा नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ये भी पता होगा कि WhatsApp जो है वो फेसबुक के साथ लिंक है, या कहें कि WhatsApp को फेसबुक ने खरीदा हुआ है। तो अगर आप WhatsApp के ऊपर अपने बैंक की, अपने पर्सनल डिटेल्स अगर आप यहाँ पर सेव करते हैं तो वो सीधे-सीधे आप फेसबुक को भी उसका एक्सेस दे रहे हैं। तो दोस्तों जैसे कि आरबीआई ने जब आपके पर्सनल डाटा को बाहर ले जाने के लिए दूसरी कंपनियों पर रोक लगा दी है, तो यहाँ पर आप अगर WhatsApp पर अपनी बैंकिंग डिटेल्स को अगर डालते हैं तो आप खुद ही परमिशन दे रहे हैं फेसबुक जैसी कंपनी जो कि अमेरिकन कंपनी है अपना बैंकिंग डाटा अमेरिका में ले जाकर स्टोर करने के लिए। तो दोस्तों हम यहाँ पर आपको क्लियर यही बताना चाहेंगे कि आप यहाँ पर पेमेंट फीचर मत इस्तेमाल कीजिए। आप जो भी एक दो पेमेंट फीचर अगर कहीं पे यूज़ कर रहे हैं, किसी जैसे गूगल पे या कोई दूसरे अगर सर्विस आप इस्तेमाल कर रहे हैं, तो सिर्फ उन्हीं को इस्तेमाल करते रहिए। चारों तरफ आप हाथ मत फैलाइए, क्योंकि इससे आप बहुत बड़ी प्रॉब्लम में फंस सकते हैं। आरबीआई ने कुछ सोचकर ही विदेशी कंपनियों के ऊपर रोक लगाई है, तो आपको भी इस तरह की जो एप्लीकेशंस हैं इसमें अपनी पेमेंट डिटेल्स को नहीं डालना चाहिए और ना ही इस तरह की सर्विसेज को यूज़ करना चाहिए। तो दोस्तों ये थी एक जानकारी कि आपको WhatsApp का पेमेंट फीचर यूज़ करना चाहिए या नहीं। तो दोस्तों कैसी लगी ये जानकारी, अगर आपके कोई सवाल हैं, सुझाव हैं तो आप हमें बता सकते हैं। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर जरूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान पर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जो टच कीजिए, ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलते रहें। बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे बहुत ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।